बच्चों के लिए बनाई गई अजीबो गरीब कैंडी नमबर 3 पिकल कोटन कैंडी दोस्तों कोटन कैंडी जो काफी मीठी होती हैं और छोटे बच्चे इसे खाने की जिद करते हैं मगर इस कोटन कैंडी को पिकल यानि के अचार के टेस्ट का बनाया गया है और ये कैंडी मी बोतल जितनी बड़ी होती हैं और आप लोग इस वीर्ड कैंडी को मज़े से दो से तीन दिन तक खा सकते हैं नमबर वाली कैंडी देखने से पहले चैनल को सबस्क्राइब करके कमेंट में अपनी फेवरेट कॉल्डरींग का नाम लिखो नमबर वन यूनिकॉन फार्स दोस्तों फार्स बला किसको पसंद होंगे मगर शायद इस कैंडी बनाने वाली कमपनी को पादने से कुछ ज़्यादा ही मुहबबत ही यूनिकॉन फार्स कैंडी को बिल्कुल कोटन कैंडी जैसा बनाया गया है लेकिन इसका कॉंसेप्ट बहुत घटिया है इसके पैकिट पर दिखाया गया है कि यूनिकॉन के फार्स कोटन कैंडी के जैसे होते हैं छोटे बच्चों के लिए बनाई गई इस कैंडी का कॉंसे बहे